हेलो दोस्तों, आ गया हूँ आप सबको लेकर अपने मोबाइल स्क्रीन पे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सब बताऊंगा कि जैसे कि आपके पास टीवी है और आपका रिमोट खो गया है जो है टीवी के साथ आता है, तो अभी क्या सिस्टम आया है कि आप अपने मोबाइल में ही, अपने मोबाइल से ही टीवी को कंट्रोल कर सकते हो, अपने मोबाइल को ही टीवी रिमोट बना सकते हो। तो इसको करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा, ठीक है। मैं चलो दिखाता हूँ आपको। प्ले स्टोर में जाके दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है, जैसे मेरा टीवी ओनिडा है तो आपका कोई भी होगा तो वैसे लिख देना, ठीक है। मेरा ओनिडा है, मैंने ओनिडा लिख दिया, ठीक है। ओनिडा लिखने के बाद आपको टीवी लिख देना है, ठीक है। ओनिडा TV remote control, ये देखो ऊपर आ भी गया। जैसे मैंने ओनिडा लिखा यहाँ पे आ गया ओनिडा TV remote control, ठीक। आपको भी ऐसे लिखना है तो नीचे आ जाएगा, तो आपको सर्च कर लेना है। तो दोस्तों मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और आपके सामने बहुत सारे रिमोट आ जाएंगे, ठीक है। तो आपको अपने हिसाब से डाउनलोड कर लेना है। तो मैं आपको बता देता हूँ कौन सा डाउनलोड करना है, ठीक है। ये आपको डाउनलोड करना है, ये वाला, ये वाला, ठीक। तो मैं इस, मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ दोस्तों। मेरा अभी इंस्टॉल हो रहा है, बहुत जल्दी हो जाएगा। दस एम बी का है, देखो सात पॉइंट अस्सी एम बी का है दोस्तों, ठीक है। तो ये हो जाएगा इंस्टॉल और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कैसे लगेगा ये। आपको फीचर एकदम वही मिलेगा जो एक रिमोट में होता है, ठीक है। अगर आप जो बाहर का रिमोट रहता है टीवी के साथ में, अगर उससे आप टीवी को remote control करते हैं तो सेम फीचर इसमें भी रहता है, वही रिमोट भी है, ठीक है। आवाज़ कैसे बढ़ती है, जैसे उसमें बढ़ती है वैसे इसमें भी दिया है। पावर ऑन ऑफ इसमें भी है, वॉल्यूम का जो भी है इसी में है। बस आपको बस यहाँ मोबाइल चालू करना है और वो बैटरी से ऑपरेट होता है और कोई दिक्कत नहीं। एक बार आप अगर कर लिए डाउनलोड करके और एक बार आपने देख लिया अपने मोबाइल से, उससे कंट्रोल कर लिया, तो आपको जा, आ जाएगा और जान जाएंगे किस तरह से चालू बंद होता है, कैसे आवाज़ बढ़ती है, कैसे चैनल चेंज होता है। तो सब कुछ फीचर एकदम वही रिमोट जैसा ही है। तो दोस्तों मेरा ये जो है कि अभी होने वाला ही है, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इंस्टॉल करके कि ये कैसा दिखता है। एकदम जैसा अपना साधारण रिमोट रहता है बाहर का बैटरी वाला, सेम वैसे ही यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। तो मेरा हो गया दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल। तो मैं बहुत जल्द इसको ओपन करके आपको दिखाऊंगा।
ये घूम रहा है तो दोस्तों देखो हो चुका है। तो मैं यहाँ पे ओपन पे क्लिक करता हूँ। ओपन पे जैसे क्लिक करूँगा दोस्तों, यहाँ पे देखो फीचर आ चुका है remote control का। ठीक, यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे। ये देखो, ये देखो दोस्तों, इसमें देखो आगे पीछे का है, वॉल्यूम का है, पावर सबसे ऊपर है, बंद कर सकते हैं। ये वॉल्यूम प्लस माइनस म्यूट कर सकते हैं। फिर एक से लेकर नौ तक चैनल चेंज करने के लिए ये देखो स्विच। तो आप देख रहे हैं दोस्तों एकदम सेम है, जैसे आप बाहर का रिमोट रहता है वैसा यहाँ भी है। तो दोस्तों अगर आपके पास रिमोट नहीं है जो टीवी के साथ आता है, तो इसी तरह आप मोबाइल में इंस्टॉल करके और अपना टीवी उसे कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि अपने मोबाइल को टीवी का remote control कैसे बनाते हैं। दोस्तों ये था इस वीडियो में, उम्मीद करता हूँ हमारी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे यूट्यूब चैनल nanhelal tech को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग और जानकारी भरी वीडियो मैं आप सबके बीच लाता रहूँगा।